नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TIMS Academy में। दोस्तों आज हम आपके लिए भारत के वायसराय से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट MCQ की वीडियो का पार्ट टू लेके आए हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना। दोस्तों हमने बैंकिंग, एसएससी और स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स के ऑफलाइन बैचेस भी स्टार्ट कर दिए हैं। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगी, वहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड रिपन के बाद भारत का वायसराय कौन बना था? इसका आंसर है लॉर्ड डफरिन। तो लॉर्ड रिपन के बाद भारत का वायसराय लॉर्ड डफरिन बना था। इसके समय तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था जो कि अठारह सौ पचासी ईस्वी से लेकर अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी तक चला था और इस युद्ध के बाद जो बर्मा था वो पूर्ण रूप से अंग्रेजी राज्यों में मिला लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके समय हुई थी? इसका आंसर है लॉर्ड डफरिन के समय। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना लॉर्ड डफरिन के समय हुई थी। 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को मुंबई में एओ ह्यूम के नेतृत्व में भारतीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने, 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को एओ ह्यूम के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1905 ईस्वी में बंगाल का विभाजन किसने किया था? इसका आंसर है लॉर्ड कर्जन ने। तो 1905 ईस्वी में बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन ने किया था। कर्जन के भारत विरोधी कार्यों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य बंगाल विभाजन को माना जाता है। भारतीय पुरातात्विक विभाग की स्थापना भी लॉर्ड कर्जन के समय ही हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पास किया गया था? इसका आंसर है 1904 ईस्वी में। तो भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 ईस्वी में पास किया गया था। 1902 ईस्वी में सर टॉमस रैले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना की गई थी और 1904 ईस्वी में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पास किया गया था। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने, तो 1902 ईस्वी में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना हुई थी और 1904 ईस्वी में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पास किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना किसके समय हुई थी? इसका आंसर है लॉर्ड मिंटो द्वितीय। तो मुस्लिम लीग की स्थापना लॉर्ड मिंटो द्वितीय के समय हुई थी। इनके समय में आगा खां और सलीम खां के नेतृत्व में ढाका में 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने, 1906 ईस्वी में ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था?
इसका आंसर है सूरत अधिवेशन में। तो कांग्रेस का विभाजन सूरत अधिवेशन में हुआ था। 1907 ईस्वी में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हुआ था और कांग्रेस पार्टी गर्म दल और नरम दल दो भागों में बंट गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्लो मिंटो सुधार अधिनियम कब लाया गया था? इसका आंसर है 1909 ईस्वी में। तो मार्लो मिंटो सुधार अधिनियम 1909 ईस्वी में लाया गया था। मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन व्यवस्था मार्लो मिंटो सुधार अधिनियम के तहत 1909 ईस्वी में लाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्ज पंचम भारत कब आए थे? इसका आंसर है 1911 ईस्वी में। 1911 ईस्वी में महाराजा जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी भारत आए थे और उनके तिलक हेतु दिल्ली दरबार सजाया गया था। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने, जॉर्ज पंचम भारत 1911 ईस्वी में आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? इसका आंसर है 1912 ईस्वी में। तो भारत की राजधानी दिल्ली 1912 ईस्वी में बनी थी। 12 दिसंबर 1911 ईस्वी में दिल्ली में एक दरबार आयोजित हुआ था, जिसके तहत जो बंगाल था उसके विभाजन को रद्द करने की घोषणा की गई थी और भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी। इसीलिए 1912 ईस्वी में भारत की राजधानी दिल्ली को बना दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? इसका आंसर है 28 जुलाई 1914 ईस्वी में। तो प्रथम विश्व युद्ध 28 जुलाई 1914 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत का वायसराय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय को कब बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का कुलाधिपति नियुक्त किया गया था? इसका आंसर है 1916 ईस्वी में। तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय को बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का कुलाधिपति 1916 ईस्वी में नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? इसका आंसर है 1919 ईस्वी में। रॉलेट एक्ट 26 जनवरी 1919 ईस्वी को लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? इसका आंसर है 1919 ईस्वी में। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 ईस्वी में हुआ था। लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। जनरल डायर नामक एक अंग्रेज ऑफिसर ने सभा में उपस्थित भीड़ पर गोलियां चलवा दी थी, जिसमें 400 से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो ध्यान रखना है आपने, 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था?
इसका आंसर है 1920 ईस्वी में। तो खिलाफत आंदोलन और गांधी जी का असहयोग आंदोलन लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होम रूल आंदोलन किसके समय चलाया गया था? इसका आंसर है लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय। तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय 1916 ईस्वी में होम रूल आंदोलन चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड कब हुआ था? इसका आंसर है 1922 ईस्वी में। तो चौरी चौरा कांड 1922 ईस्वी में हुआ था। चौरी चौरा कांड 4 फरवरी 1922 ईस्वी को भारत के गोरखपुर जिले के चौरी चौरा में हुआ था, जब असहयोग आंदोलन में भाग लेने वाले प्रदर्शनकारियों का एक बड़ा समूह पुलिस के साथ भिड़ गया था। इस घटना के कारण 3 नागरिक और 22 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई थी, क्योंकि प्रदर्शनकारियों ने पुलिस थाने में आग लगा दी थी, जिसके कारण 22 पुलिस की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन तत्काल वापस ले लिया था? इसका आंसर है चौरी चौरा कांड के बाद। तो चौरी चौरा कांड के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन तत्काल वापस ले लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर है 1923 ईस्वी में। तो स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 ईस्वी में हुई थी। 1923 ईस्वी में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने इलाहाबाद में कांग्रेस के अंतर्गत स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड के समय भारत का वायसराय कौन था? इसका आंसर है लॉर्ड रीडिंग। तो चौरी चौरा कांड के समय भारत का वायसराय लॉर्ड रीडिंग था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोपला विद्रोह कब हुआ था? इसका आंसर है 1921 ईस्वी में। तो मोपला विद्रोह 1921 ईस्वी में हुआ था। मोपला विद्रोह केरल के मोपला मुसलमानों द्वारा 1921 ईस्वी में स्थानीय जमींदारों और ब्रिटिशों के खिलाफ किया गया था। इस विद्रोह को कुछ समय बाद ब्रिटिशों ने दबा दिया था। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको हमारा आज का ये वीडियो, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियोज़ यहाँ पे लाते रहेंगे। धन्यवाद।